तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ यह बहुत ही सुंदर सा एक नीटिंग पैटरन इसको आप किसी भी प्रोजेक्ट पे अपलाई कर सकते हैं और वैसे भी जब हलकी हलकी सर्दिया शुरू होती है तो हमें लेस पैटरन की जरुवत पड़ती है स्टार्टिंग में तो मैं यह बहुत ही उप्सुरत सा लेस पैटरन लाई हूँ बैक साइड से ऐसी दिखता है और फ्रंट साइड से इस तरह से दिखता है और यह फोर रोज में जो है ना कंप्लीट हो जाता है पैटरन बनाने में बहुत इजी है बट बहुत ही अलग तरीके से ये बनता है ठीक है जब आप बनाना शुरूर करेंगे तो आप पता चल जाएगा तो मैंने यहां पर इस model को बनाने के लिए 26 फंदे कास्ट ओन किये हैं तो पहला फंदा हमें यहां पर यह उल्टा बुनना है जो सीधा फंदा है उसे हम इस तरह से नहीं बुनेंगे इस तरफ को बुनेंगे इस तरफ को हमने बनाना है तागा अपनी तरफ करेंगे और पुर्टे फंदे को बैक लूप से बुनना है फिर या दूसरी तरफ सीधे फंदे को भी हमें बैक लूप से ही बुनना है इस तरह स तो इसी तरह से हम इस रो को कम्प्लीट करेंगे अखाओ अखाओ तो यह दिखे रो हमारी complete हो गई और लास्ट वाला जो हमारा पंदा है वो सीधा हमने बना लिया अब इसके बाद वर्क को टर्न करेंगे और क्योंकि हमने ये लास्ट का फंदा सीधा बनाया था तो इस तरफ से हमें इसको उटा बनाना है तो इसको हम बिना बुने ही इस तरह से उतार लेंगे पहले फंदे को उसके बाद यान को दूसरी तरफ करके हम इसी तरह से सीधे फंदे पे सीधा फं बुनेंगे बट बुनना हमने ये बैक लोग से ही है इस तरफ धुमा के बुनना है अब इसको लूज करने के लिए पहले इस तरफ को सिलाइ लाके और फिर इधर को ले जानी ए और फिर यहां से ये लूड़ा सा लूज हो जाता है और अराम से इस तरह से हम इसको बना सकते हैं इसी तरह से इस तरफ को पहले सिलाई लेके और फिर इस तरह से बैक साइड पे हम ले जाएंगे और बैक लूट से सीधा फ़ना बना लेंगे यह दो तो इस तरह से हमको इसका बॉर्डर त्यार कर लेना है इस पैटरन से इसके बाद हम अपने पैटरन की फरस्ट रो स्टार्ट करेंगे तो यहां से हमने इस जो यह हमारा फरस्ट जो पहला फंदा है इसको हम इस तरह से बैक साइड से उतारेंगे इना बुने इसके बाद हम यान को ऐसे घुमा के सिलाई के उपर से दूसरी तरफ को ले जाएंगे और यहां पर यह जो दो फंदे हैं इनको एक साथ हमने बना लेना है उसके पार जो साथ वाला फंदा है इसे भी हम इस तरह से बना लेंगे और फिर यान को फिर से इस तरह को हमने गुमाना है और दो फंदे एक साथ बना लेने हैं इसके बाद साथ वाला पंदा हमने इस तरह से बुनना है पिर यान को घुमाएंगे और तो पंदे एक साथ ले लेंगे साथ वाले पंदे को सीधा बुनना हमने बैक लोप से पिर यान को ऐसे घुमाएंगे तो पंदे एक साथ लेंगे साथ वाले पंदे को बैक लूप से सीधा बनेंगे यार्न को घुमाएंगे दो पंदे सीधे बनाने हैं बैक लूप से साथ वाले पंदे को भी बैक लूप से सीधा बनाएंगे फिर यार्न को इस तरह से फिल घुमाएंगे दूसरी तरफ को और यहां पर हम इस तरह से दो फंदे एक साथ लेंगे सीधे बैक लूट से साथ वाले फंदे को बैक लूट से बुनेंगे फिर से यान घुमानी है तो इस तरह से हमें पूरी रोब बना लिली है इसको हम इस तरह से बनाएंगे फिर यान को घुमाएंगे दो पंदे हमें back loop से बनाने हैं साथ वाला पंदा हमने इस तरह से बुन लेना है और इस पंदे को भी हम इस तरह से बुन लेना तो यह हमने last का पंदा सीधा बुना है अब हम work को turn करेंगे जो पहला फंदा है इसको हम बैक लूप से इस तरह से उतारेंगे और इस तरफ को गुमालेंगे अलांकि यह हमारी रॉंग साइड है बट फिर भी हमें दूसरी तरफ को दियान को करना है और अब हम इस फंदे को बैक लूप से इस तरह से सीधा बुनेंगे सिधा बुनने के बाद पिर से हमें इस फंदे को भी सीधा बुनना है और इस फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे ऐसे जो हमने यह जाली बनाई थी ठीक है जी उसके बाद हम यान को ऐसे गुमाएंगे और ये जो दो फंदे हैं इनको एक साथ हमने बैक लूप से सीधा बुनना है अब ये जाली आ गई इसे भी हमने बैक लूप से सीधा बुनना है फिर यान को गुमाएंगे दो फंदों को इस तरह से बैक लूप से सीधा बुनेंगे फिर जो जाली है उसको भी बैक लूप से सीधा बुना है फिर जाली डालने के लिए यान को दूसरी तरफ खुमाएंगे और बैक लूप से दो फंदे एक साथ सीधे बुनेंगे जाली वाले फंदे को भी सीधा बुनेंगे फिर से जाली डालेंगे दो फंदे एक साथ बुने बैक लूप से अस्थ्यान रहें कि जो भी फंदा बुनना है वो बैक लूप से ही बुनना है इसमें ठीक है और उसके बाद यान को इस तरह घुमाएंगे और दो फंदों को एक साथ बैक लूप से सीधा बुनना है जाली वाले फंदे को भी सीधा बुनना है फिर यान घुमाके यानी जाली डालके एक साथ दो फंदों को बैक लूप से सीधा बुनेंगे जाली को सीधा बुनेंगे इसे जाली डालेंगे दो फंदे एक साथ बुनेंगे बैक लूप से सीधे ये लास्ट में जो जाली है इसे सीधा बुनेंगे और जो ये फंदा है लास्ट का हमारा उसे भी हमने इस तरह से सीधा बुन गया इसके बाद पहले पंदे को सीधा बुना था इस तरफ से हम इसको उठा उठाएंगे बैक लूप से यान को घुमाएंगे और इस सारे पंदे हमने इस रो को बैक लूप से सीधा बुनना है जितने भी फंदे हैं सबको इस तरह से हमने बैक लूप से सीधे बुनते जाना है झाल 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 इसके बाद वर्ग को टर्न करेंगी और सबी फंदों को हमने इस तरह से उठा बुनना है बैक लूप से यह दिए पहला फंदा हम बीना बुने उतारेंगी और उसके बाद हम इस तरह से बैक लूप से सभी फंदों को उटा बुनेगे झाल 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 और यह जो लास्ट का फंदा है इसको हमने यहारन दूसरी तरफ तरके इस तरह से बैक लूप से सीधा बुला तो यह देखे चार रो में हमारा जो यह पैटरन है यह बनके तैयार हो गया अब हमें दुबारा वही पैटरन को रिपीट करना है पहला फंदा हमने बैक लूप से उतार लिया और अब हम यहां पे इस तरह से यहारन गुमा के जाली डालेंगे और जाली डालने के पाद दो फंदे एक साथ हम बैक लूप से सीधे बुनेंगे फिर नेक्स्ट फंदे को भी इस तरह से सीधा बुनेंगे बैक लूप से फिर से जाली डालेंगे और यह बैक लूप से हमने दोनों फंदों को सीधा बुनना है फिर एक फंदे को इस तरह से सीधा बुनना है फिर जाली डालेंगे और दो फंदे एक साथ बैक लूप से सीधे बुनेंगे इस फंदे को सीधा बुनेंगे जाली डालेंगे तो इसी तरह से हमको इस रोप को कम्प्लीट करना है कि अब आख वाले पंदे को सीधा बुनेंगे बैक लूप से और लास्ट का पंदा हमने इस तरह से सीधा बुन देना है कि इसके बाद वर्थ को टर्न करेंगे अब लूप से इस पंदे को हम उठाएंगे और बिना बुने स्लिप कर देंगे यान को दूसरी तरफ करेंगे और फिर इस पंदे को सीधा बुन लेंगे इस पंदे को भी सीधा बुनेंगे और ये जाली वाले फंदे को भी हमने सीधा बुन देना है बैक लूप से इसके बाद जाली डालेंगे ये दो फंदो को एक साथ बुनेंगे बैक जो जाली है, जो हमने last slime में डाली थी, इसे भी हमने ऐसे back loop से सीधा बुने दिए है। इसके बाद हम फिर से जाली डालेंगे, दो पंदो को सीधा बुनेंगे, इस तरह से, एंड जाली को भी यहां पे सीधा बना देंगे, बैक लूप से बस ये ध्यान रखना है आपको इसमें कि जो भी फंदा बुनना है वो बैक लूप से ही बुनना है चाहे वो सीधा हो या उर्टा हो दोनो तरह के फंदे बैक लूप से ही बुने जाएंगे इसके बाद वर्ट को टर्ण करेंगे और यहां पर हम इसको उतार लेंगे और अब यान को दूसरी तरफ करके हमने सारे फंदे जो है वो बैक लूप से सीधे बुनने हैं कि इस तरह से हम सीधी सारे फंदे बनाते जाएंगे जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुगी हूं रो नंबर थर्ड की तरह हमने इस रो को बनाना है वर्क को टन करेंगे और इस रो को हमें रो नंबर फोर की तरह बनाना है यानि सारे फंदे हमने इसमें बैक लूप से उटे बुनने हैं तो यह देखी कितना प्यारा हमारा जो लेस पैटरन है वो बनके तयार हुआ है तो वस आपने इसी तरह से यह चार प्रोज रिपीट करते जानी है और आपका जो पैटरन है वो इस तरह से बनता चला जाएगा तो गाइस आपको यह अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपको यह पैटरन कैसा लगा अपना प्यारा सा कोमेंट करके मुझे जरूर बताएगा तो थैंक्स पर वोचिंग और मैं मिलती हूँ आपसे मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक और नए प्रोजेक्ट के साथ में तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा और इंजोए तो प्ले विद कालर्फुल प्लेड्स झाल जाल रखेगा झाल प्लेड्स